Himachal Pradesh में अभी तक बर्फबारी देखने को नहीं मिली है, लेकिन लोक निर्माण विभाग ने बर्फबारी होने पर उससे निपटने के लिए पुख्ता इंतजाम कर लिए हैं। इसी दिशा में लोक निर्माण विभाग द्वारा पहली बार शिमला के आरटीओ के पास कैल्शियम क्लोराइड ब्राइन प्लांट स्थापित किया गया है, जिसका सोमवार लोक निर्माण मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने शुभारंभ किया। बर्फबारी होने पर सड़कों में कैल्शियम क्लोराइड का छिड़काव किया जाएगा, जिससे बर्फ तुरंत पिघल जाएगी। इस दौरान लोक निर्माण मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि बर्फबारी के कारण सड़कें बर्फ से जाम हो जाती हैं और बर्फ को हटाने के लिए काफी पैसे खर्च हो जाते हैं, जिसमें भ्रष्टाचार भी होता है। इससे निपटने के लिए लोक निर्माण विभाग ने कैल्शियम क्लोराइड ब्राइन का इस्तेमाल करने की योजना बनाई है, जिससे तुरंत बर्फ पिघलेगी और पैसे की बचत के साथ साथ भ्रष्टाचार भी खत्म होगा। शिमला के बाद लोक निर्माण विभाग द्वारा इस तरह के प्लांट अन्य बर्फबारी वाले स्थानों पर भी स्थापित किए जाएंगे।
स्नोफॉल सीज़न है उसके इंतज़ार में है और पूरे तरीके से तैयारियां पूरी है। बस ये है कि बर्फ़ नहीं पड़ रही है, तो अब तो सिर्फ इंतज़ार है कि बर्फ़ पड़े, क्योंकि पिछले कल भी हम रोडू के इलाके में थे और बहुत सूखा पड़ गया है। तो और आगे बागवानों के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि अब बर्फ़ इस समय पड़नी बहुत ज़रूरी है। ये तो मैं एक लाइटर when में कह रहा हूँ, मगर वैसे हमारे डिपार्टमेंट ने हर तरीके से तैयारी हम पूरी कर रहे हैं। और ख़ास करके जो हमारे 12 ऐसे डिविजन्स हैं प्रदेश के अंदर जो हैवी स्नोफॉल प्रोन है, तो वहाँ पर मशीनरी की डिप्लॉयमेंट्स के बारे में मैंने आपको पीछे ही जानकारी दी थी, चाहे वो JCBs है, आपकी बड़ी पोकलेन्स है, वो भी लगाई जा रही है। और भी मशीनें हमने कुछ डिपार्टमेंट से प्रोक्योर करी है, कुछ और डिवीजन से लोअर हिमाचल से टेम्परेरीली उनको उस एरिया में शिफ्ट किया है ताकि यातायात में कोई भी असुविधा उस क्षेत्र के लोगों को ना मिले। आज उसी कड़ी में एक और मजबूत कदम हमने लिया है। मैंने आपको उस दिन भी जग जाहिर किया था कि जब हम विपक्ष में थे उस समय भी हमने ये चिंता व्यक्त करी थी कि जब बर्फ़ सफाई होती है तो उसमें काफ़ी हमको उसमें धांधली देखने को मिलती थी। और विपक्ष में रहते हुए भी मैंने कई बार इस विषय को विधानसभा के अंदर रखा, क्योंकि आप देखते हैं कि कितनी क्लियरेंस हो रही है, कितने टेंडर्स जो है वो स्नो क्लियरेंस के लग रहे हैं, कितनी बर्फ़ साफ़ हो रही है, उसकी एक स्पष्ट स्थिति नहीं आ पाती है और उसकी वजह से कहीं ना कहीं एक ये कहीं ना कहीं इसमें स्कोप जो है वो करप्शन का रह जाता है। इसलिए उसको हमने कम करने के लिए, उसको ज़ीरो करने के लिए एक नया इनिशिएटिव डिपार्टमेंट ने आज लिया है कि एक पहला प्लांट हमारे BNR ने कैल्शियम क्लोराइड का और ब्राइन का जो है यहाँ पे शिमला के अंदर लगाया है। और इससे जो इसका मिक्सचर तैयार किया जाएगा उसको हमारी गाड़ियों के माध्यम से जितनी भी सड़कें शिमला शहर के अंदर है और आने वाले समय में और भी डिविजन्स में भी इसको हम शुरू करेंगे, वहाँ पे इसको स्प्रे किया जाएगा ताकि इसकी जो हीट बनती है उससे जो बर्फ़ की फॉर्मेशन रोड पे है वो एकदम पिघल जाएगी। तो जिस दिन एंटिसिपेटेड है कि स्नोफॉल होने वाला है उसके पहले हम इसको जो है वो सड़क के ऊपर इसको स्प्रे किया जाएगा और इससे जो है बर्फ़ सड़कों पे जमेगी नहीं। और इसकी जो कॉस्टिंग है वो भी बहुत इकोनॉमिकल है। 500 रुपये प्रति किलोमीटर सिंगल लेन के रूप से इसका खर्चा आता है। इतना खर्चा तो हम जब हमारी बर्फ़ वगैरह पड़ती है तो उस समय जो मिट्टी डालने का, लेबर का खर्चा है, इससे 2 गुना ज़्यादा हो जाता है शहर के अंदर ही। तो मैं समझता हूँ कि ये सस्ता भी है, टिकाऊ भी है, इकोनॉमिकली फ्रेंडली भी है और कम खर्चे का भी है। तो इसका फ़ायदा मैं समझता हूँ कि इस क्षेत्र के लोगों को होगा। इसके लिए मैं अपने विभाग के सभी माननीय अधिकारियों को और इंजीनियर्स को इस शुभ पहल के लिए इनको बधाई भी देना चाहता हूं। और आने वाले समय में जैसा हमने कहा कि 12 डिविजन्स प्रदेश के अंदर ऐसे हैं जहां पे इनको और हम आने वाले समय में लगाएंगे, ताकि वहां के लोगों को भी इस बर्फ़ के मौसम में पूरी सहयोग जो है वो मिल सके।